हेलो दोस्तों, देखिए आज हम ये thalposh का डिज़ाइन लेके आए हैं। डिज़ाइन कैसा लग रहा कमेंट करके बताइएगा। देखिए हमने ये वाइट, ग्रीन और येलो कलर में बनाया हुआ है। ये डिज़ाइन आप लोग कैसा लग रहा कमेंट करके बताइएगा। पसंद आए लाइक एंड शेयर कीजिएगा। देखिए हमने ये टिक्की वाला thalposh बनाया है, पूरा उन्नीस टिक्की का हम बनाए हैं। इसे बनाने के लिए देखिए हमने फोर नंबर क्रोशिया यूज किया है। फोर प्लाई का उलन है जिससे हम बनाए हैं। इसे बनाने में हमारा सेवेंटी ग्राम उलन लगा है। तो ये डिज़ाइन कैसा है ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। तो चलिए बना लेते हैं। तो बनाने के लिए हम पहले ऐसे नॉट लगाएंगे। नॉट लगा के एक दो तीन चार पाँच फाइव चेन कर लेंगे। फर्स्ट वन में लेके हम इसे ज्वाइंट करेंगे। उसके बाद फिर हम एक दो तीन थ्री चेन करेंगे, फंदे लेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक बनाए पहले और एक ये बनाएंगे तो दो हो गया, और एक बना लेंगे तीन, तीन यहाँ डबल क्रोशिया हो गया। उसके बाद एक चेन कर लेंगे, फंदे लेंगे, फिर से हम एक दो तीन, तीन डबल क्रोशिया फिर बना लेंगे, फिर एक चेन कर लेंगे, फिर से तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे, फिर एक चेन करेंगे। ऐसे हमें सिक्स जगह बनाना है। तीन तीन डबल क्रोशिया बना कंप्लीट करते हैं। तीन जगह हम ऐसे तीन तीन डबल क्रोशिया सिक्स जगह बना लिया पूरा पूरा, यानी पूरा एटीन हमने डबल क्रोशिया बनाया है। तीन तीन के बाद से हम एक एक चेन कर लिए हैं, ऐसे पूरा कंप्लीट किए हैं। फर्स्ट वन में लेके हम ज्वाइंट करेंगे और इसे हम बांध के कट कर लेंगे। और इसे हम बैक साइड लगा लेते हैं ऐसे। उसके बाद से हम दूसरा कलर लेंगे। यहाँ पर हम ग्रीन कलर ले रहे हैं और जो एक एक चेन किए हैं इसमें बनाना है हमें, ऐसे बांधेंगे यहाँ पर जो एक चेन किए हैं इसमें, और ऐसे बांधने के बाद से हम धागे को खींचेंगे, पफ बनाएंगे, एक एक दो तीन चार पाँच, फिर इसमें से ऐसे निकालेंगे, ये बांधेंगे। फिर यहाँ पर हम एक दो तीन चार पाँच फाइव चेन करेंगे, फिर से फंदे लेंगे, सेम जगह पे एक और पफ बना लेंगे हम ऐसे, एक दो तीन चार पाँच, फिर इसमें से ऐसे निकालेंगे, ये बांधेंगे। उसके बाद फिर फंदे लेंगे, फिर ये तीन छोड़ के यहाँ पर एक चेन है जो यहाँ पर फिर बनाएंगे हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव टाइम धागे खींचेंगे, फिर इसके नीचे से निकालेंगे, ये बांधेंगे। बांधने के बाद से फिर यहाँ पर हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव चेन, फिर सेम जगह पे फिर से बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर इसमें से ऐसे निकालेंगे, ये बांधेंगे, फिर फंदे लेंगे, फिर ये तीन छोड़ेंगे, यहाँ पर चेन है, यहाँ पर बनाएंगे। तो ऐसे पूरे राउंड में कंप्लीट करेंगे। तो देखिए हमने ऐसे राउंड में पूरा पूरा बना लिया, सिक्स जगह ये पूरा पूरा बना लिए हैं। अब उसके बाद से डायरेक्ट फिर पहले वाले में लेके हम ऐसे ज्वाइंट करेंगे और इसे बांध के हम कट कर लेंगे। अब इसके बाद से हम दूसरा कलर लेंगे, नॉट लगा के, और जो फाइव फाइव चेन किए हैं इसमें बनाना है हमें, तो ऐसे बांध लेंगे। फिर एक, दो, तीन, थ्री चेन, फंदे लेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक एक दो तीन चार पाँच, फाइव हम डबल क्रोशिया लाइन से बना लिए। उसके बाद एक दो तीन, थ्री चेन करेंगे, फंदे लेंगे, फिर से हम लाइन से ऐसे एक दो तीन चार और एक पाँच, यहाँ पर फाइव फिर से बना लेंगे। थ्री चेन करके फिर फाइव बना लिए, इधर फाइव बनाए, फिर थ्री चेन, फिर फाइव, फिर यहाँ पर ये दोनों पफ के बीच में जो एक से दूसरे जाने की जगह है यहाँ पर ऐसे ज्वाइंट कर लेंगे, फिर फंदे लेंगे, फिर इधर जो फाइव चेन है इसमें फिर से बनाना है सेम चीज़ हमें, एक दो तीन चार पाँच, फाइव डबल क्रोशिया फिर बना लिए, फिर एक दो तीन, फिर थ्री चेन, फिर से फाइव डबल क्रोशिया, एक दो तीन चार पाँच, फिर से फाइव डबल क्रोशिया हम बना लेंगे यहाँ पर। फिर उसके बाद एक से दूसरे जाने के बीच में जो जगह है यहाँ पर ऐसे ज्वाइंट करेंगे डायरेक्ट, फिर फंदे लेंगे, फिर सेम चीज़ें बनाना है हमें। तो ऐसे बनाते हुए राउंड कंप्लीट करते हैं। तो हमने ऐसे बना लिया, फिर यहाँ नीचे ऐसे ज्वाइंट करेंगे डायरेक्ट, और फिर जो पहला बनाए हैं उसमें हम ऐसे डायरेक्ट लेके ऐसे ज्वाइंट करेंगे और ये बांध के कट कर लेंगे हम। तो देखिए बाद बनाएंगे, ज्वाइंट करेंगे। तो इसके लिए देखिए हमने ये बनाया है, फाइव डबल क्रोशिया लाइन से बना लिए हैं। उसके बाद हम यहाँ पर एक चेन करेंगे और जो ये तीन चेन का है इसमें ज्वाइंट करेंगे ऐसे लेके, और इसमें हम ज्वाइंट कर लेंगे। फिर एक चेन करेंगे, फंदे लेंगे, फिर बनाएंगे एक दो तीन, चार, पाँच, फिर फाइव बना लेंगे। फिर इसमें हम ऐसे नीचे ज्वाइंट करेंगे, फंदे लेंगे, फिर फाइव बनाएंगे हम डबल क्रोशिया ऐसे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव डबल क्रोशिया फिर बना लेंगे। और फिर हम एक चेन करेंगे और इधर ज्वाइंट कर लिए। अब इस साइड ये, ये है, इसमें ज्वाइंट करना है। देखिए फिर एक चेन फंदे लेंगे, फिर से हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर फाइव डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर यहाँ नीचे ऐसे ज्वाइंट करेंगे, फिर फंदे लेंगे, फिर फाइव डबल क्रोशिया इधर बनाएंगे, फिर थ्री चेन करेंगे, फिर बनाएंगे। बनाते हुए इधर लाके यहाँ ज्वाइंट करेंगे, कट करेंगे। देखिए ये दोनों जगह हमने ज्वाइंट किया ऐसे, पहला यहाँ पर, दूसरा यहाँ ज्वाइंट किया, फिर ऐसे बना कंप्लीट करते हैं। तो देखिए अब इसके बाद से हम फिर इधर ज्वाइंट करेंगे, तो यहाँ से और यहाँ तक ज्वाइंट करेंगे। तो हम यहाँ स्टार्ट करते हैं, एक चेन कर लिए हैं और इसमें हम ऐसे ज्वाइंट कर लेंगे, फिर एक चेन करेंगे, फिर यहाँ पर फाइव डबल क्रोशिया बना लेंगे लाइन से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव डबल क्रोशिया लाइन से बना लिए। फिर यहाँ पर ऐसे ज्वाइंट करेंगे, फिर फंदे लेंगे, फिर इसमें हम फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और एक बना लेंगे पाँच, फाइव डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर एक चेन करेंगे और ये दोनों ज्वाइंट है, इसके बीच में हमें ज्वाइंट करना है, ऐसे लेंगे, यहाँ पर हम ऐसे ज्वाइंट कर लेंगे। फिर एक चेन करेंगे, फिर सेम जगह पर फाइव डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। देखिए फिर यहाँ ज्वाइंट करेंगे फंदे, फिर यहाँ पर फाइव डबल क्रोशिया दूसरे वाले चेन में, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक चेन। अब ये दोनों जगह ज्वाइंट हो गया है। अब यहाँ पर ज्वाइंट करेंगे, तीसरा ज्वाइंट यहाँ पर पड़ेगा, तो एक चेन करके हम इसमें ऐसे ज्वाइंट करेंगे, फिर एक चेन फंदे लेंगे, फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर हम फाइव बना लेंगे, फिर इस नीचे ऐसे ज्वाइंट कर लेंगे, फिर फंदे लेंगे, फिर इसमें हम फाइव बनाएंगे, फिर तीन चेन, फिर फाइव बनाएंगे, फिर इधर ज्वाइंट करते हुए इधर कंप्लीट करते हैं। तो देखिए अब ये तीनों ज्वाइंट हो गया ऐसे, फिर सेम ऐसे ही बनेगा। फिर यहाँ से ज्वाइंट करेंगे, एक दो तीन ऐसे बनेगा, फिर इधर से एक दो तीन, तीन तीन जगह ऐसे ज्वाइंट होगा और बनते जाएगा। तो हम और बना ले रहे हैं, फिर आगे दिखा रहे हैं। देखिए हमने ये चारों तरफ से ऐसे बना लिया। अब हम यहाँ से ज्वाइंट करेंगे। देखिए पहला यहाँ पर, दूसरा यहाँ, तीसरा यहाँ, चौथा यहाँ ज्वाइंट पड़ेगा। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे हम बनाना। ऐसे हमने देखिए बना लिया है, एक चेन कर लिए हैं, एक चेन करके और यहाँ से ज्वाइंट करना स्टार्ट करेंगे ऐसे यहाँ, फिर एक चेन करेंगे और फिर हम फाइव डबल क्रोशिया बना लेंगे। जैसे इधर फाइव डबल क्रोशिया बनाए हैं, सेम ऐसे इधर बनेगा। एक एक दो तीन चार और एक बन जाएगा पाँच, फाइव फिर यहाँ पर बना लिए, फिर नीचे ऐसे ज्वाइंट करेंगे एक से दूसरे जाने के बीच में, फिर फंदे लेंगे, फिर इसमें बनाएंगे फाइव डबल क्रोशिया और उसके बाद से एक चेन करके यहाँ ज्वाइंट करेंगे, फिर इसमें बनाएंगे तो इधर, फिर इधर बनाएंगे तो यहाँ ज्वाइंट करेंगे। तो ऐसे बना के ये कंप्लीट करते हैं हम। तो देखिए हमने ऐसे राउंड में ज्वाइंट कर लिया पूरा, इसमें एक दो तीन चार, चार जगह ज्वाइंट पड़ा। तो ऐसे राउंड कंप्लीट हुआ। अब इसके ऊपर हम फिर और बनाएंगे। तो इसके ऊपर बनाने के लिए हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, कहीं से भी ये दोनों है, इस पर हमें ज्वाइंट करना है। तो पहला यहाँ फिर दूसरा यहाँ ज्वाइंट होगा। तो इसके लिए हमने फिर ये बनाया हुआ है फाइव डबल क्रोशिया फिर बना लिए हैं, एक चेन करेंगे और इसमें पहले हम बना लेंगे, ऐसे ज्वाइंट करेंगे, फिर एक चेन करके और फिर फाइव डबल क्रोशिया बना लेंगे लाइन से, और उसके बाद से फिर एक से दूसरे जाने का ये बीच है, इसमें ज्वाइंट करेंगे, फिर से इसमें फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक चेन करके इसमें ज्वाइंट कर लेंगे, फिर राउंड कंप्लीट करते हैं। तो देखिए हमने ये दोनों ज्वाइंट करके ये कंप्लीट किया। अब उसके बाद से इस साइड अब ज्वाइंट करेंगे। तो इसके बाद से हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, एक दो तीन चार, फोर ज्वाइंट पड़ेगा इस पर। तो हम यहाँ से बनाएंगे पहले। तो हमने फाइव डबल क्रोशिया बनाए, एक चेन करके इससे हम ज्वाइंट कर ले रहे हैं, फिर एक चेन करेंगे, फंदे लेंगे, फिर फाइव डबल क्रोशिया लाइन से बना लेंगे हम। उसके बाद से फिर यहाँ से बनाएंगे तो इधर ज्वाइंट करेंगे, फिर इधर, फिर इधर, ऐसे चारों जगह ज्वाइंट कर लेते हैं हम। तो देखिए हमने पूरा चारों जगह ज्वाइंट कर लिया। अब उसके बाद फिर इधर से यहाँ, यहाँ और यहाँ तीन जगह ज्वाइंट पड़ेगा, फिर इधर चार जगह ज्वाइंट पड़ेगा, एक जगह तीन, एक जगह चार हमारा ज्वाइंट पड़ेगा। देखिए जैसे इधर हम ज्वाइंट किए हैं सेम ऐसे ही बनेगा। तो हम और बनाते हुए कंप्लीट करते हैं, फिर लास्ट में दिखा रहे हैं।
हमने ये पूरा बना लिया है। अब यहाँ पे लास्ट में हमें ज्वाइंट करना है तो यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव जगह ज्वाइंट पड़ेगा। तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे बनाना। हमने ये बनाया है, एक चेन कर लिए हैं। अब यहाँ से हम ये ज्वाइंट करना स्टार्ट करेंगे, एक चेन करेंगे और फिर फाइव डबल क्रोशिया हम बना लेंगे लाइन से। एक, दो, तीन, चार, एक, पाँच, फाइव डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर यहाँ पर एक से दूसरे जाने के बीच में ऐसे ज्वाइंट करेंगे, फंदे लेंगे, फिर से फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर इधर ज्वाइंट करेंगे, फिर इधर, फिर इधर, फिर इधर। तो ऐसे करके हम पूरा ये कंप्लीट करते हैं। तो देखिए हमने ये पूरा ज्वाइंट कर लिया। अब उसके बाद से हम इसमें चारों तरफ से झालर लगाएंगे। तो झालर बनाने के लिए हम यहाँ से ग्रीन कलर लगा रहे हैं। आप लोग को जो कलर पसंद आए, तीनों में से कोई भी कलर आप लोग लगा सकते हैं। तो ऐसे लेके हम बांधेंगे इसमें जो चेन किए हैं इसमें, फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव चेन करेंगे और धागे को खींच के हम पफ बनाएंगे। आपको चाहिए तो एक दो राउंड आप लोग चेन स्टिच करके और उसमें येलो कलर का झालर या तो लगा सकते हैं टसल, या तो वाइट, या तो मिक्स करके लगा सकते हैं आप लोग। इसके बाद हम देखिए फाइव टाइम राउंड खींचे, फिर इसके नीचे से निकाल लेंगे, बांध देंगे, चेन के इसके ऊपर चढ़ाएंगे और इसे हम लेके ऐसे बांध लेंगे। फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव चेन और फिर हम ऐसे लेंगे और ये जो है यहाँ जॉइंट है इसमें लेके ऐसे एक डबल क्रोशिया हम बना लेंगे ऐसे, देखिए। फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव चेन, फिर सेम चीज़ें ऐसे एक, दो, तीन, चार और एक बना लेंगे यहाँ पर ऐसे पाँच। फिर ऐसे निकालेंगे, ये बांधेंगे, चेन के ऊपर इसे चढ़ाएंगे, फिर बांध लेंगे। फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव चेन, फिर इसमें ऐसे ज्वाइंट करेंगे, फिर फाइव चेन करेंगे, पफ बनाएंगे, फिर यहाँ ऐसा बनाएंगे एक डबल क्रोशिया ऐसे, फिर यहाँ ज्वाइंट करेंगे। तो ऐसे बनाते हुए हम राउंड कंप्लीट करते हैं पूरा। देखिए हमने ये चारों तरफ से बना के तैयार कर लिया। डिज़ाइन कैसा लग रहा कमेंट करके बताइएगा। पसंद आए लाइक एंड शेयर कीजिएगा। डिज़ाइन कैसा है ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। Thank you.